Hello Champions, उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। ये वीडियो IPCC old course वालों के लिए जो ग्रुप वन की तैयारी कर रहे हैं नवंबर 21 के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। लास्ट एट attempts का एनालिसिस है सर इसमें। लास्ट एट attempts में कितने, कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। उस बेसिस पे हम डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा चैप्टर लीस्ट इंपॉर्टेंट है। वैसे सीए में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं होता, सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है, इस बात को ध्यान रखना। लेकिन फिर भी कुछ हद तक हम ये जान सकते हैं कि अगर लास्ट में अगर छोड़ना ही पड़े तो किसको लास्ट प्रायोरिटी लास्ट रखना है और किसको फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखना है। चलिए चलते हैं वीडियो में। और हाँ, बहुत मेहनत लगती है इसे बनाने में, प्लीज़ यार कोई भी चीज़ फ्री में नहीं लेनी चाहिए हमें। उसके लिए आपको इसमें पैसे नहीं देने हैं बिल्कुल भी। सिर्फ आपको क्या करना है, अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है, बस इतना करना है आपको और कुछ भी नहीं करना, ताकि रेगुलर आपको वीडियोस और मिलती रहेंगी। अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आता रहूँगा मैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। नवंबर सत्रह से लेके जुलाई इक्कीस तक का एनालिसिस किया है कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आता है, और मैंने इसमें एएस को बांट दिया है, क्योंकि हम अगर मैं यहाँ पे चैप्टर सिर्फ एएस लिखता तो कुछ समझ नहीं आता। A S one two three seven nine ten L thirteen fourteen, तो सारे यही एएस हैं। और कभी कभार क्वेश्चन में एएस की थ्योरी पूछ लेता है। आप क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं, उसका क्वेश्चन का ईयर लिख रखा है मैंने, किस कौन से अटैम्प्ट में पूछा गया था, तो आप उसमें जाके क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं कि थ्योरी में क्या पूछता है। ठीक है जी, ये हैं जो आपको मैंने ये चैप्टर्स लगा रखे हैं, जैसा आपका स्टडी मैट में गिवन है वैसे ही मैंने यहाँ पे लिखे हैं। तो यहाँ पे आपको देखने में शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे ए एस वन आता है टेन मार्क्स का, ए एस टू आज तक आया है, मतलब नवंबर सत्रह से जुलाई इक्कीस तक ए एस वन सिर्फ टेन मार्क्स के लिए पूछा गया है, ए एस टू सिर्फ ट्वेंटी मार्क्स के लिए पूछा गया है, ए एस थ्री सिर्फ ट्वेंटी फोर मार्क्स के लिए पूछा गया है। लेकिन ए एस टेन है जो थर्टी फाइव सबसे हाईएस्ट मार्क्स का जो पूछा जाने वाला ए एस है वो ए एस टेन है। ठीक है, और लेकिन यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए मैंने इनको शॉर्ट कर दिया है। तो शॉर्टिंग में आपको बड़ी आसानी रहेगी कि इसकी इंपॉर्टेंस आपको तुरंत पता चल जाएगी। जैसे पार्टनरशिप, सबसे हाईएस्ट मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं पार्टनरशिप से, सोलह मार्क्स का फिक्स है, और कभी कभार चार मार्क्स का आपका जो क्वेश्चन नंबर सेवन होता है उसमें चार मार्क्स का पूछ लेता है, तो सिक्सटीन मार्क्स तो कहीं गए ही नहीं है, तो ये तो छोड़ के जाना ही नहीं बनता। एन पी ओ और सिंगल एंट्री दोनों में से एक ज़रूर आता है, हर बारी एक ना एक ज़रूर आता है। सबसे ज़्यादा एन पी ओ आता है, लेकिन सिंगल एंट्री भी कभी कभार आ जाता है, तो दोनों में से एक तो ज़रूर आएगा, तो ये तो बिल्कुल नहीं छोड़ना। इंश्योरेंस, हायर परचेज देख सकते हो आप इसमें, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूँ, ये एग्ज़ाम का एनालिसिस है। कोई भी एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर आप उठाइए किसी भी अटैम्प्ट का, देख सकते हो कि उसमें आया है या नहीं आया है।
तो इंटरनल और अमलगमेशन, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और अमलगमेशन, इसमें से एक होता है, या तो इंटरनल आएगा या अमलगमेशन आएगा। कभी कभार क्या होता है, जैसे कि मई 19 में हुआ है, मई 19 का आप देखोगे ना तो अमलगमेशन आया है ना इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन आया है। फिर क्या आया है, फिर आया है आपका प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जहाँ पे आपको वो पूछी थी बैलेंस शीट बनाने के लिए। देखोगे ये प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये 16 मार्क्स का पूछा गया है। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के आगे नील है, अमलगमेशन के आगे भी नील है। तो यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन नहीं आया था। तो ऐसे भी मज़े ले लेते हैं ये लोग ICAI वाले कि आपको बैलेंस शीट बनाने के लिए पूछते हैं। ये यहाँ पे उससे पहले अटेम्प्ट में भी ये बैलेंस शीट बनाने के लिए आया था, तो बैलेंस शीट भी आपको आनी चाहिए। ठीक है जी, यहाँ से आप अपना देख सकते हैं आराम से कि किस चैप्टर को ज़्यादा वेटेज देनी है और किसको कम देनी है। ठीक है, आई होप आपको वीडियो बहुत हेल्पफुल लगा होगा और ऐसी ही वीडियोस आप अगर देखना चाहते हैं, सारे पेपर्स की बनाने की कोशिश करूँगा मैं जितने भी हैं, और न्यू कोर्स के लिए भी, तो न्यू कोर्स वाले आपके जितने भी फ्रेंड हैं उनको साथ शेयर कर दें। शेयर करने में कंजूसी ना करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें कि आपकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई हो इसमें, तो प्लीज़ कमेंट करें और मुझे बताएं, मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं ऐसे ही और मेहनत करके आपके लिए वीडियोस लाता रहूँ। ओके जी, ऑल द वेरी बेस्ट।